Good evening friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कल मैंने हैंगिंग पॉट आप लोग से शेयर किया था वीडियो, तो उनमें मैंने आज प्लांट लगाए हैं। तो मैंने कौन-कौन से प्लांट लगाए हैं देखिए, मैंने पिटूनिया लगाया है और इसका वीडियो मैं बना नहीं पाई हूँ क्योंकि आज मुझे बहुत सारे प्लांट रिपोर्ट करने थे, इसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाई। और देखिए, इसमें मैंने वर्बीना लगाया है और कुछ में टोरेनिया, और ये वाले रेड कलर के पॉट में देखिए मैंने दो कलर के पिटूनिया के प्लांट लगाए हैं। बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं, डार्क पिंक और वाइट का सेट। तो आप जो भी हैंगिंग पॉट हैं उसमें पिटूनिया के दो कलर लगाइए, अलग-अलग कलर, एक लाइट और एक डार्क, तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और थोड़ी सी डस्टिंग है फ्रेंड्स, तो उसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा क्योंकि अभी मैं अच्छे से साफ़ नहीं की हूँ प्लांट को भी, सावरिंग भी करना है मुझे और फ्लावर्स भी हैं तो थोड़ा देख कर करना पड़ेगा, तो इस वजह से थोड़ा इग्नोर कीजिएगा इसको। और आप लोगों ने मेरे प्लांट देखे ही हैं कि किस तरह से मैं अपने प्लांट को रखती हूँ। और ये देखिए डार्क पिंक वाले, ये भी बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। और, और ऐसे पॉट हैं जिनमें छोटे-छोटे से प्लांट लगे हुए हैं। देखिए चार पॉट हैं, इनमें छोटे-छोटे से प्लांट लगे हैं, इस वजह से मैंने इनको ऊपर हैंग कर दिया है। और जी जो फ्लावरिंग है जिनमें, उसको मैंने नीचे हैंग किया है। और जिस लकड़ी में मैंने इसे हैंग किया है फ्रेंड्स, वो बम्बूल की लकड़ी है जिसमें तीन चार ब्रांच हैं, तो उसी में मैंने कील लगाकर इस तरह से हैंगिंग बनाया है। और इधर मेरे गुलाब हैं, देखिए गुलाब भी अच्छा काफ़ी बिग साइज़ के इसमें आते हैं फ्लावर्स। और इधर सारे गुलदाउदी के प्लांट है, देखिए कितना ज़्यादा क्वांटिटी में इसमें फ्लावरिंग हो रही है। तो फ्रेंड्स, गुलदाउदी को आप नर्सरी से अभी अपने गार्डन में बहुत सारे अलग-अलग कलर के प्लांट ला सकते हैं और उन्हें रेनी सीजन और समर सीजन में बचाकर नेक्स्ट ईयर के लिए भी तैयार कर सकते हैं। तो मैं भी कोशिश करूँगी फ्रेंड्स, जितने मेरे गार्डन में गुलदाउदी के प्लांट हैं उन सबको मैं कोशिश करूँगी कि बचा सकूँ और अगले साल फिर एक अच्छे नए सेड में एक अच्छे तरीके से मैं फिर गुलदाउदी के बहुत सारे प्लांट तैयार करके अपने गार्डन को बहुत अच्छे फूलों से भरूंगी और बहुत ही खूबसूरत आप लोगों को वीडियो दिखाऊंगी ज़रूर। तो देखिए कुछ प्लांट हैं, डॉग फ्लावर हैं, विंटर के प्लांट अभी अब तो आ गए हैं गार्डन में, आप अपने ला सकते हैं, नर्सरी में अवेलेबल हो गए हैं। तो इस तरह से देखिए मेरी पिटूनिया में भी अच्छी फ्लावरिंग अभी इस समय चल रही है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये गुलदाउदी का कितना खूबसूरत वाइट कलर का है और ये पिंक कलर का, डार्क पिंक कलर का है, पर्पल कलर का है, सॉरी फ्रेंड, ये पर्पल कलर का है, डार्क पर्पल, बहुत ही खूबसूरत दिखता है। और ये पॉम पॉम वेराइटी के वाइट कलर का है। तो वैसे मेरे गार्डन में अभी आप लोगों ने देखा ही है, बहुत सारे कलर अवेलेबल हो गए हैं मुझे, करीबन नौ से दस बारह के आसपास मेरे पास गुलदाउदी के कलर्स हो गए हैं। तो मैं कम से कम एक एक प्लांट तो ज़रूर इनमें से बचा कर रखूँगी और नेक्स्ट ईयर के लिए कटिंग से बहुत सारे प्लांट तैयार करूँगी। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं अपने गार्डन में। डायंथस के प्लांट हैं, गुलदाउदी के प्लांट है, इसका कलर देखिए कितना खूबसूरत, कितना प्रिटी है रेड कलर का, बहुत ही खूबसूरत है, देखिए बहुत सुंदर है।
तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आज आप लोग को अपने टॉपिक पर आते हैं। मैं आपको आज बताऊंगी कि कोलियस की कटिंग हम कैसे लगाएं। तो फ्रेंड्स, जो नर्सरी वाले भैया हैं, कुछ ने मुझे पूछा है कि बिलासपुर में कहाँ पर है नर्सरी। तो यदुनंदन नगर बाज़ार चौक से अमेरी रोड में जाते हैं तो वहाँ पर है नर्सरी, दो नर्सरी है। तो वहाँ आप विजिट ज़रूर कीजिए, यदुनंदन नगर बाज़ार चौक अमेरी रोड में। तो मैं आज वहीं गई थी और वहीं से मैंने ये कटिंग लेकर मैं आई हूँ, क्योंकि प्लांट देखने गई थी। जो मेरे घर पर आते हैं भैया जिन्होंने नर्सरी खोला है, तो वो उनके पास तो प्लांट मुझे नहीं मिले। तो ये कटिंग मैंने भैया से मंगी थी, तो भैया मुझे दे दिए थे। तो मैं देखिए पांच कटिंग लेकर आई हूँ कोलियस के, और इन्हीं को मैं लगाऊंगी। तो कोलियस का प्लांट इतना इजी है फ्रेंड्स को, इसको कोई भी बिगनर्स जो हैं गार्डनिंग की जो शुरुआत करना चाहते हैं वो इस प्लांट को बहुत आसानी से लगा सकते हैं। ये इनमें रूट्स केवल आठ दिनों में आ जाती है, वन वीक में इनमें रूट्स आ जाती है आठ दिनों में, और बहुत आसानी से ये ग्रो हो जाता है। इसमें कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको। इस तरह से देखिए, बस मिट्टी में आप इस तरह से लगा दीजिए और बहुत आसानी से इस ये लग जाता है। और इसे कम से कम चार से पाँच दिन तक आप छाँव छाँव में रखिए, जहाँ पर सनलाइट ज़्यादा ना आती हो, ऐसे जगह पर आप रखेंगे और ये प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो भी हो जाएगा। देखिए मैंने छोटे छोटे दो पॉट में लगाई हूँ और तीन ग्रो बैग में मैंने लगाया है नर्सरी वाला। तो बस आपको कुछ भी नहीं करना है, बस छोटी छोटी कटिंग लेनी है और मिट्टी में बस इस तरह से आपको लगा लेना है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान देना है फ्रेंड्स, जब भी आप ग्रो बैग में या गमले में मिट्टी डालते हैं तो मिट्टी में पहले पानी डाल दीजिए। आप उसके बाद प्लांट लगाने के बाद वाटरिंग मत कीजिए, पहले आप वाटरिंग कीजिए उसके बाद प्लांट लगाइए, तो बहुत आसानी से अच्छे से ग्रो हो जाता है। और देखिए मैंने और बहुत सारे, कितने सारे प्लांट मैंने लगाए हैं यहाँ पर, और सबको मैंने शेड एरिया है यहाँ पर, यहाँ पर रखा है, और कुछ हैंगिंग पाॅट भी हैं, देखिए इस तरह से मैंने हैंग किए हैं। तो इसका वीडियो मैं किसी दिन दिखाऊंगी। और कुछ और प्लांट देखिए मैंने लगाए हैं, जेड प्लांट है, देखिए इसको मैंने बोनसाई लुक देने की कोशिश कर रही हूँ मैं। अभी ज़्यादा बड़ा तो नहीं हुआ है, लेकिन बिल्कुल छतरी नुमा देखिए एकदम ट्री के शेप में मैं इसको बना रही हूँ। और और भी दो तीन प्लांट है जेड प्लांट, इस तरह से देखिए इसमें दो ब्रांच है और इसको मैं बिल्कुल अम्ब्रेला की शेप देना, देने की कोशिश करूँगी। देखिए कितना सुंदर है। तो आप भी जेड प्लांट को बोनसाई लुक में अच्छे से बना सकते हैं। और ये सारे मेरे पिटूनिया और जितनी भी मैंने कटिंग लगाई है, कोलियस की कटिंग भी दिख रही हुई देखिए पिंक कलर के और ये कलर के बहुत सारे मैंने कोलियस की कटिंग लगाई है। तो कोलियस की कटिंग आप बहुत आसानी से लगा सकते हैं। जो गार्डनिंग की शुरुआत करते हैं उनके लिए कोलियस हो गया, ट्रायंगल हार्ट हो गया, टर्टल वाइन है और बहुत सारे प्लांट है, या आपके आसपास पड़ोस में जो मिलते हैं उसे भी आप लगा सकते हैं। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, बाय बाय।